Hi friends, तो आज मैं आपको IVF का practical aspect बताने जा रही हूँ बहुत सारे patients जो IVF करवाने के लिए आते हैं वो बहुत जादा डरते हैं और काफी लोग IVF इसलिए postpone भी कर देते हैं क्योंकि उनको IVF से डर लगता है IVF कहते हैं कि IVF करवाते हैं तो बहुत सारे इंजेक्शन्स लगवाने पड़ते हैं होर्मोनल इंबैलेंस हो जाता है प्रेगनेंट होने के बाद कम्प्लीट बेड्रेस्ट करना पड़ता है और जॉब छोड़नी पड़ती है तो आपको मैं इस चीज़े क्लियर कर देती हूं कि IVF पहले की कम्पैरिसेन में काफी सिंप्लीफाइ हो गया है IVF में अभी आजकल जो इंजेक्शन्स लग रहे हैं वो पेशेंट को अराउंड दस से बारा दिन लगते हैं और वो सब्कूटेनियस उन्ेक्शनón होते हैं जो बहुत पैणफुल नहीं होते हैं जनरइल पेशें उनको अराम से बिना स्ट्रेस के लगवा लेता जाते हैं और पेशन को सेम देखे 3-4 आर्स के बार डिस्चारज कर दिया जाता है। फिर आईवेफ के इंजेक्शन कब लगाया जाते हैं। अब मान लेजे या तो पेशन को हमने उसी मन्त जो भूर था वो ट्रांसफर कर दिया जिसको की फ्रेश ट्रांसफर कहते हैं या फिर हमने अगले महीने ट्रांसफर किया जिसको की फ्रोजन ट्रांसफर कहते हैं पर फ्रेश्ट्रेश्ट्रांस्वर करें, दो पिक पेषिन को לुटिट्स मुठ्सें देता है, सब्सक्राइब अजार δेुक्ता है, चाहिए सब्सक्राइब। है बड लेकिन अगर आपन देखें तो बेस्ट मूड ऑफ हर्मोनल सपोर्ट है या प्रोजेस्टरॉन सपोर्ट है वो तो इंजेक्शन ही है मैं भी अपने पेशेंट का आइवेफ करती हूं तो मैं कम्प्लीटली ओरल मेडिकेशन पर डिपेंड नहीं करती क्योंकि जो ओरल म इंजेक्शन लग गया है तो पेशेंट के ब्लड में ही मेडिसिन जाएगे और पेशेंट को हर्मोनल सपोर्ट अच्छा मिलेगा और लाक ओफ हर्मोनल सपोर्ट की वज़े से पेशेंट को ब्लीडिंग या हर्मोनल प्रॉबल्म या मिस्कैरिज का प्रॉबलम नहीं तो अइंब्रो ट्रांसफर या भून डालने के बाद भी हम पेशेंट को इंजेक्शन चालू करकते हैं यह इंजेक्शन जनरली पेशेंट को 10 weeks तक देते हैं जब बच्चा 10 weeks का हो जाता है 10 weeks के बाद जनरली यह जो हर्मोनल सपोर्ट है यह विड्रो कर लिया जाता है और पैळिकेशन की प्रेगनसी उसी तरह से चलती है ज 이 से कोलिडीट चाहे वो सिंगल होगेशन हलाग होगी दोनों की स्ब्राकिरा के नी होता है खाली City मेने वे जब patient conceive करता है तो उसको hormonal support देना पड़ता है क्योंकि patient का uterus जो है वो artificially prepared रहता है for embryo transfer तो आजकल बहुत सारे नई तरीके भी हैं जिसमें कि हम hormonal support patient का थोड़ा कम कर सकते हैं बट लेकिन most of the doctors believe in giving full-fledged progesterone support क्योंकि कोई भी नहीं चाहता कि खाली medicine की deficiency की वज़े से patient का outcome खराब आएगी अब क्या इन injection से patient को long term कोई complication side effect, cancer या कोई बिमारी लगने की संभाव नहीं होती है जी नहीं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है मैं बार बार यहीं कहना चाहूंगी कि ऐसा बिल्कुल नहीं है क्योंकि मुझसे भी यह बहुती commonly asked question है यही जो hormones होते हैं इनका temporary effect होता है कोई long term side effect नहीं होता है जादा तर यह pregnancy and related hormones हैं जो synthetically prepared है ऐसा कुछ नहीं है कि कोई abnormal बाहर की दुनिया से लाके आपको injection लगाया गया है जिससे आपको कोई life में पर्मनेंट कोई damage हो जाएगा ऐसा कुछ भी नहीं है और जो लोग IVF कराते हैं जिनको IVF से बच्चे होते हैं आप imagine नहीं कर सते हैं उनके लिए यह कितनी बड़ी blessing होती है और कैसे वो हम doctors को treat करते हैं जब वो हमारे treatment से conceive हो जाते हैं I can't forget my patients who have delivered out of IVF babies वो मेरे पास आते ही रहते हैं और उन लोगों के regularly मेरे पास messages आना उनके बच्चों की photos मेरे पास भेज़ते रहते हैं तो I can imagine जब उनके बच्चे पांचवाँ छेशे साथ साल के हो जाते हैं तब भी वो अपने बच्चों को देख के हमें याद करते हैं और हमें messages करते हैं और thanks बोलते हैं तो at the end of the day में यही कहूंगी कि IVF is a huge blessing it's a huge technological achievement by humanity जिससे बहुत लोगों को जिनको पहले adoption की सलह दी जाती थी उनको आजकल अपना खुद का बच्चा मिल जाता है और तो उनको बहुत सारी अपार खुशियां मिलती हैं जब उनके घर में बच्चा होता है तो अपने खुद से बच्चा होने की जो खुशी होती है जो एक feeling of completeness होती है husband wife में वो इमेजन ही नहीं करी जा सकती जब उनको बेबी हो जाता है और जब वो उसी बच्चे को बढ़ता हो देखते हैं तो उनकी खुशी की कोई सीवा नहीं देती है तो आप आई वेफ को ऐसे मत देखिए कि आई वेफ पतानी क्या है और उससे किता नुकसान हो जाता है ऐसा कुछ भी नहीं है आई वेफ इस ब्लेसिंग और इसको प्लीज आप ब्लेसिंग की तरह ही लीजे क्योंकि डॉक्टर्स भी जब पेशेंट का आई वेफ करते हैं तो पेशेंट में के अंदर होने वाले साइड इफेक्ट्स और कॉम्प्लिकेशन का ध्यान रखते हैं थैंक यू